नमस्कार, मैं जेपी डोभाल उत्तराखंड से। आज हम लोग यहाँ पर उत्तराखंड में आपदाएँ एवं उनका प्रबंधन पर एक PANEL DISCUSSION का आयोजन कर रहे हैं। इस PANEL DISCUSSION में जो मेरे साथी भाग ले रहे हैं उनमें हैं mister R P Badoni, mister Supriya Baukhandi, mister Pradeep Negi, उसके बाद हैं पुंडरीकाक्ष जी और अंत में हैं श्री शिव प्रकाश वर्मा जी।
नमस्कार। नमस्कार।
आ, साथियों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि उत्तराखंड एक पर्वतीय राज्य है और इस राज्य में अनेकों प्रकार की मानवीकृत और प्राकृतिक आपदाएँ वर्ष भर लगी रहती हैं। इन आपदाओं में से भूकंप, भूस्खलन, बाढ़ का आना और जंगलों में आग लगना प्रमुख हैं। आज हमारा PANEL DISCUSSION इसी बात पर होगा कि उत्तराखंड में ये आपदाएँ क्यों आती हैं, इनके कारण क्या-क्या नुकसान होते हैं और हम किस प्रकार से इन आपदाओं के बारे में बच सकते हैं। तो हम अपनी आपदा को, आ, हम इन आपदाओं से बचने के लिए और इनके क्या कारण हैं, PANEL DISCUSSION का शुरुआत करते हैं मिस्टर आर पी बडोनी जी से। बडोनी जी,
धन्यवाद डोभाल जी। जैसा कि आपने बताया, आ, भूकंप एक बहुत बड़ा कारण है आपदा का और ये एक बहुत विस्तृत विषय भी है। इस पर हम इतने छोटे रूप में बातचीत ज़्यादा नहीं कर पाएँगे, पर फिर भी शॉर्ट में हम इतना कह सकते हैं कि जैसे कि उत्तराखंड की भौगोलिक स्थिति है वो हिमालय जोन से सटा हुआ है और ये बहुत प्रोन जोन है और जोन नंबर फाइव में इसे रखा गया है, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर भूकंप की आने की सबसे ज़्यादा संभावनाएँ होती है। जहाँ तक रहा भूकंप आने के कारण क्या हो सकते हैं, क्यों भूकंप आता है, तो बेसिकली जो फॉल्ट होता है, फॉल्ट के बीच में प्लेट्स जो है मोमेंट करती हैं और उससे जो है भूकंप आ जाता है। तो ये मोमेंट्स जो प्लेट्स का होता है, ये कभी जो है, वैसे बेसिकली ये मोमेंट्स तो चलता ही रहता है, लेकिन कभी-कभी ये मोमेंट्स बढ़ जाता है। इसकी नॉर्मल स्पीड होती है लगभग 40 से 60 मिलीमीटर प्रति बरस के हिसाब से, लेकिन कभी ये स्पीड जो है जब एपिसेंटर या जो प्रेशर प्लेट के बीच में ज़्यादा पड़ता है किसी कारण से, तो ये प्रेशर बढ़ने की वजह से जो है प्लेट में थोड़ा मोमेंट्स आ जाता है या फॉल्ट के ऊपर वो आ जाती हैं, इसकी वजह से भूकंप आने लग जाता है।
भूकंप वगैरह
जी।
ये दो तरह से आता है। कई बार जो है प्लेट्स या फॉल्ट पर जो है प्रेशर अंदर की ओर चला जाता है
मिल जाते हैं।
और कभी
तो भूकंप अंदर की ओर शिफ्ट हो जाता है, और कभी ये बाहर की ओर होता है।
हाँ
तो जब ये बाहर की ओर होता है तो उसमें देखा गया है कि प्रेशर बाहर की ओर आने से जो है ज़्यादा मतलब आपदा आ जाती है, ज़्यादा नुकसान होता है।
तो ज़्यादा
हमारे आसपास के एरिया में जहाँ एपी सेंटर होता है वहाँ बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, और वो जो तरंगें होती हैं, सेस्मिक तरंगें, उनका इतना ज़्यादा प्रभाव होता है कि पूरे इलाके को ये गिरफ्त में ले लेता है। अगर ये रिक्टर स्केल पे जिससे हम भूकंप को नापते हैं, अगर ये तीन और चार के बीच में है तो फिर भी ये नॉर्मल होता है, पर अगर ये सात आठ के बीच में होगा तो बहुत बड़ी तबाही मचा देता है। ऐसा उत्तराखंड में एक एक दो बार पहले भी देखा जा चुका है। और ये हम कश्मीर, अफ़गानिस्तान या नेपाल में जो इतना बड़ा भूकंप आया था पिछले बरस, उसका बहुत सीधा साधा उदाहरण है कि हिमालय रेंज में इस तरह के भूकंप बहुत सारे आ सकते हैं, जिसके बचाव के लिए हमें बहुत मतलब कोशिश करनी चाहिए और हमें इस तरह के प्रबंधन जुटाने चाहिए। हमारे पास आईआईटी रुड़की इस क्षेत्र में बहुत काम भी कर रहा है और काफ़ी हद तक हमने इस तरह के सेस्मोग्राफ लगाए हुए हैं कि हम इनको देख वॉच कर पा रहे हैं कि कभी भी कुछ बड़ी आपदा आ सकती है। फिर भी हमें इसके लिए तैयार रहना चाहिए।
हाँ, अब मिस्टर बहुखंडी।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। उत्तराखंड में जो आप देख रहे हैं, बाढ़ एक बहुत बड़ी समस्या है और अक्सर ये देखने में आया है कि आपदा में बाढ़ों के क्या कारण है। दो प्रमुख कारण देखने में आ रहे हैं। एक तो जिस तरीके से हमारी जनसंख्या बढ़ी है पूरी स्टेट की और नदियों के किनारे आप देखिए तमाम घर बार बन गए हैं और जब नदी आती है अपना विकराल रूप लेके आती है तो जो बाँध होते हैं वो सारे तोड़ के, जो पुल होते हैं उनको तोड़ के पूरे जान माल का बहुत नुकसान करती है। तो हमें इस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, जिस टाइम मकान बनाएँ तो नदी से हम हटके बनाएँ, जितने भी बनाएँ। एक कारण ये है और दूसरा कारण खनन का है कि हम खनन को कहीं मॉनिटर नहीं कर पाए और जितनी मर्जी जहाँ से रेत बजरी सब निकालते जाएँ। और नदियों का एक अपना रूप होता है कि एक फिक्स समय के बाद उनकी जो फ्रीक्वेंसी है उस तरीके से बहती है। तो इन चीज़ों, इन दो चीज़ों को अगर हम कंट्रोल कर पाएँ, मॉनिटर कर पाएँ, तो शायद जान माल का कम नुकसान होगा।
धन्यवाद बाबूखंडी जी। जैसे आप जानते हैं कि उत्तराखंड राज्य एक पर्वतीय राज्य है और ये चार और पाँच भूकंप जोन में आता है, जिसके कारण यहाँ पे भूस्खलन बड़ी मात्रा में होता है। और भूख भूस्खलन आने का उत्तराखंड में कई कारण है। अनियोजित विकास हमारे यहाँ बहुत तेज़ी से हुआ है, नदियों के किनारे बस्तियाँ बस गई हैं और बहुत बड़े बड़े यहाँ पे डैम बनाए गए हैं और सड़कों का जाल बिछ गया है। बिना सोचे समझे वनों को काटा जा रहा है, जिसके कारण यहाँ पे भूस्खलन बड़ी मात्रा में हो रहा है। थोड़ी सी भी बारिश होने पे या बादल फटने की घटना होने पे बहुत तेज़ी से हमारे यहाँ भूस्खलन होता है उत्तराखंड में और हजारों लोग मारे जाते हैं। जैसे कि 2013 में केदारनाथ की जो घटना घटी थी वो सबसे बड़ा उदाहरण है, जिसमें हजारों लोग मारे गए, जल मल सब धन का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। तो इस प्रकार की घटनाएँ उत्तराखंड में ना हो, इसके लिए सरकार को, यहाँ की जनता को जन जागरूक अभियान चलाना चाहिए और लोगों को शिक्षित करना चाहिए और इसके लिए कठोर कानून भी बनाना चाहिए ताकि भविष्य में इस प्रकार की कोई घटना ना हो। धन्यवाद।
इसमें एक चीज़ और जोड़ सकते हैं कि हमारे यहाँ जो सड़कें बन रही हैं उन सड़कों को बनाने के लिए भी हम डायनामाइट का यूज़ कर रहे हैं, तो हमारे रोड साइड्स पे जो है बहुत तरह से जो है सड़कें, पहाड़ कमज़ोर हो गए, तो वो भी एक बड़ा कारण बनता जा रहा है।
हाँ। जो डायनामाइट का इस्तेमाल
जी।
अब
उसका इस्तेमाल ना हो।
हाँ जी।
हाँ, अगले चरण में पुंडरीकाक्ष शर्मा जी अपने विचार जोड़ेंगे।
जी धन्यवाद नेगी जी, बहुत अच्छी बात आपने कही। इसी तरह से मैं अभी काफ़ी समय से देख भी रहा हूँ कि उत्तराखंड में एक जंगलों में आग लगना आपदा का ये भी एक बहुत बड़ा कारण है।
बहुत अच्छा।
जंगलों में आग इतनी ज़्यादा तेज़ी से फैल रही है, ख़ास तौर से गर्मी के दिनों में। और हम सभी जानते हैं उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा जो वन है, लगभग पैंसठ परसेंट वन उत्तराखंड में है। और होता क्या है कि उसमें भी सबसे ज़्यादा पेड़ चीड़ के हैं।
चीड़ के।
जब आग लगती है, टेम्परेचर बढ़ता है, तो चीड़ से निकलने वाली पिरुल वो आग पकड़ लेती है।
पेरोल। हाँ जी।
अब वो आग पकड़ने से क्या होता है कि उसके सहारे सहारे दूर तक जलता हुआ चला जाता है।
आग हम्म।
अब जलता हुआ जाता है तो अब उसके साथ में जो आसपास मकान होते हैं, पशु होते हैं, वो भी उसके सहारे उसकी चपेट में आते हैं।
हाँ हाँ। आते हैं।
और जो जहाँ नुकसान थोड़ा होना होता है वहाँ एक बड़ी मात्रा में नुकसान हो जाता है।
वहाँ वहाँ में नुकसान हो जाता है। हाँ जी।
और एक चीज़ देखी होगी कि मनुष्य क्या करते हैं, या ग्रामीण इलाके ज़्यादा हैं, लोग अपनी अच्छी घास पाने के लिए खुद भी एक आग लगा देते हैं।
हाँ जी। हाँ। ऐसा अंधविश्वास है।
ऐसा ऐसा अंधविश्वास है कि उससे नई घास, नया
हाँ।
उगती है।
अच्छा
अच्छा
चारा आ जाता है,
होगा।
चारा आएगा।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा चारा आएगा। तो शायद मुझे लगता है कि ऐसा ना हो तो ज़्यादा अच्छा हो।
हाँ बिल्कुल।
ये भी एक कारण है।
तो मुख्य रूप से इसके लिए जन जागरण, अवेयरनेस
इसके लिए लोग
जन जागरण, बिल्कुल बिल्कुल।
गाँव में फैलाया जाए और ये जो है अंधविश्वास है ये हटाया जाए कि जब बारिश आएगी, बरसात आएँगी तो ऑटोमेटिकली अच्छी घास तो उगेगी उगेगी।
हाँ, ये हटाया जाए, अच्छी घास तो होगी होगी, बिल्कुल जी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर सर पुंडरीकाक्ष शर्मा जी। और अब ये जितनी भी आपदाएँ हम सब लोगों ने, हमारे साथियों ने चर्चा में रखी हैं, उन सब आपदाओं का बचाव कैसे हो, अंत में हमारे साथी शिव प्रकाश वर्मा जी उसके बारे में चर्चा करेंगे।
शर्मा जी ने बहुत अच्छा बताया। आ, हम ये देखते हैं कि प्राकृतिक आपदाएँ कभी भी कहीं भी किसी भी रूप में आ सकती हैं, उनके ऊपर हमारा बस नहीं है, लेकिन हम उनके प्रभाव को न्यूनीकरण कर, कर सकते हैं, जिसे आपदा का न्यूनीकरण कहते हैं। इसमें जो है हम ये कर सकते हैं कि जैसे भूकंप अगर आता है तो हम अपने बच्चों को शिक्षित कर सकते हैं, स्कूलों में शिक्षा दी जा सकती है कि जब भूकंप आए तो हम क्या करें। खुले में चले जाएं, सबसे पहले ये देखें कि आसपास खुला इलाका है। अगर बाई the way वहाँ नहीं जा सकते हैं तो हम ये देखें कि घर का कोना जो दरवाजे के समीप हो, उसमें जो है चौखट हो, उसके किनारे जो है हम खड़े हो जाएं, ताकि जो है छत या लेंटर वगैरह गिरता है तो उससे नुकसान जो है ना हो, जान और माल की कम से कम क्षति हो।
चौखट हो तो हम खड़े हो सकते जी।
इस तरीके के भवन बनाए जाए जो भूकंप रोधी तकनीक पर आधारित हो, जिसके कारण जो है जब भूकंप आए तो उन उन इमारतों में जो है हम आराम से सुरक्षित रह सकें। इसी तरह से जब बाढ़ आती है तो नदी के किनारे जो हमारी बस्तियां हैं लगातार बढ़ती जा रही हैं, उनको जो है उन पर एक अधिनियम बनना चाहिए कि नदी के किनारे जो है आवास वगैरह ना हो, ताकि जो है कम से कम जान और माल का नुकसान हो। इसी के साथ साथ अगर जब हम देखते हैं कि जो हमारे वन हैं उनमें गर्मी के मौसम में हमें अपने फायर फाइटर जो अग्निरोधी उपकरण है उनसे लैस करके वहाँ भेजने चाहिए। बच्चों और गांव वालों को भी शिक्षित करना चाहिए कि इसमें जो है जो भी हमारा वन से नुकसान हो रहा है, वन संपदा का नुकसान हो रहा है, उसको हम बचा सकते हैं। इस तरीके के हम उपयोग, इस तरीके के हम जो तरीके अपना के आपदा का न्यूनीकरण कर सकते हैं।
वर्मा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम सब लोगों ने इस चर्चा में भाग लिया और आपने हम जो आपदा के विभिन्न कारण थे उन कारणों से बचाव कैसे हो सकता है इस बारे में हम लोगों को बहुत अच्छी जानकारी दी। तो मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि इस चर्चा के दौरान हम लोगों ने जो विभिन्न प्रकार की आपदाओं के बारे में समझा, उन आपदाओं के बचाव क्या-क्या हो सकते हैं उनके बारे में समझा। तो मैं चाहता हूं कि इस जो बचाव हमारे साथियों ने आप लोगों को बचाए हैं उसको अपने घरों में इंप्लीमेंट करें, अपने विद्यालयों में इंप्लीमेंट करें और अपने समाज में इंप्लीमेंट करें। धन्यवाद। और हम आप सबका और अपने चर्चा में भाग लेने वाले सभी साथियों का धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।